अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं आज आप लोगों के लिए बना रही हूँ hare matar ki khichdi, यानी Green peas ki khichdi। आजकल ठंड का मौसम है, इसमें बहुत अच्छी लगती है खिचड़ी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आप लोग नहीं बनाते हैं तो। हमारे यूपी में बहुत ज़्यादा बनाई जाती है ये, बहुत ज़्यादा पसंद भी की जाती है। अब चलें किचन में चलते हैं। एक पतीली हमने ले ली है, उसको गैस पे रख दिया। अब इसमें मैं फोर टेबल स्पून ऑयल को ऐड कर दूँगी और तीन प्याज को मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। सबसे पहले इसमें मैं लूँगी थोड़ा सा गरम मसाला, यानी तेज़पत्ता दालचीनी है, एक इलायची है, दो छोटी इलायची यानी ग्रीन इलायची, बादियान फूल, एक चम्मच ज़ीरा और लौंग और हरी इलायची, दो तीन दो तीन ऐसे ले लिया है। प्याज को भी मैंने ऐड कर दिया है। प्याज को हम चलाते हुए सॉफ्ट करेंगे। प्याज को चलाते रहना है ताकि कहीं से जले नहीं। और आपको दिखा देते हैं, इसमें कोई मसाला हम नहीं पीसेंगे ज़्यादा। हरा धनिया लिया है ढेर सारा सा, और सात आठ मिर्चें ली हैं हमने। अब इसमें जिंजर गार्लिक का टू टेबल स्पून पेस्ट डाल दिया मैंने और एक चम्मच ज़ीरा इसमें ऐड करूँगी। पीसने में सिर्फ हमारा यही मसाला होगा और बाकी जो गरम मसाले मैंने डाले हैं वो मैंने खड़े ऐसे ही साबुत डाल दिए हैं। अब देखें प्याज हमारी बिल्कुल तैयार है और इधर फाइन पेस्ट भी हमारा तैयार है। अब जो भी मसाला हमने पीसा था वो मसाले को मैंने ऐड कर दिया है और जार में थोड़ा मसाला लगा था उसको भी थोड़ा मैंने पानी डाल के ऐड कर दिया है। हाफ टेबल स्पून एक छोटे चम्मच से मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। और अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेंगे। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पाउडर से बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने ऐड किया है। कुछ लोग नहीं ऐड करते हैं, लेकिन मैं ऐड करती हूँ, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मसाला हमारा एकदम अच्छे से पकने लगा है। अब इसी में हम आलूओं को ऐड कर देंगे, जो कि तीन चार आलू को मैंने पीसेस में कट कर लिया था। अभी आलू मसाले के साथ साथ में आलू भी हमारे गल जाएंगे, यानी फिफ्टी परसेंट ये कुक हो जाएंगे। तो फिर इसमें मैं और बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी।
थोड़ी देर के लिए ढक के हम पकाएंगे तभी आलू जल्दी से गल जाएंगे। और देखें थोड़ी देर के बाद मैंने खोल के देखा, पाँच मिनट के बाद तो हमारे आलू कुछ फिफ्टी परसेंट तक सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें चावल ऐड कर देते हैं हम। चावल को मैंने भिगाया था, फिर हथेली से ऐसे मसल मसल के मैंने इसे एकदम तोड़ दिया है, क्योंकि हमें गीली खिचड़ी बनाना है तो हमें चावल को तोड़ देना है। अच्छी तरह से चावल को मिक्स किया मसाले में और डेढ़ लीटर के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया। भर भर के आप पानी डालें, खूब ज़्यादा मैंने भी पानी डाला था। अभी और पानी ऐड करूँगी, क्योंकि पानी जितना ज़्यादा रहेगा उतना ही हमारी गीली खिचड़ी तैयार होगी और जितनी ज़्यादा गीली खिचड़ी रहेगी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप लोगों ने कभी नहीं बनाया है इस तरीके से खिचड़ी हरे मटर की, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैं इसमें मटर भी ऐड कर देती हूँ और फिर इसमें ऐड करेंगे नमक। अभी नमक मैंने नहीं डाला है, अभी इसमें मैं एक साथ ही नमक डालूँगी, यानी अंदाज से कि कितना नमक इसमें परफेक्ट होगा। तो मेरे हिसाब से थ्री टेबल स्पून नमक इसमें जाएगा। तो मैंने थ्री टेबल स्पून सॉल्ट डाल दिया है और अच्छे से मैं चला दूँगी। आप देख सकते हैं पानी मैंने कितना ज़्यादा डाला है। अब इसको कवर करके पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल कर देखती हूँ तो देखें कितने अच्छे से पक गया है और चावल हमारा पक के पानी फिफ्टी परसेंट ख़त्म हो गया। अभी थोड़ी देर के बाद ये चावल एकदम पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा, बस एक गीली खिचड़ी की शक्ल में रह जाएगा। अभी थोड़ा सा पानी हमारा अलग लग रहा है, लेकिन थोड़ी देर के बाद ऐसा नहीं दिखेगा। टमाटर कट करके रखा था हमने तीन, वो भी ऐड कर दिया हमने। नमक मैंने देख लिया है, टेस्ट कर लिया है। नमक हमारा थ्री टेबल स्पून जो हमने डाला था वो बिल्कुल परफेक्ट था। अब फ्लेम को मैं एकदम कम कर दूंगी, यानी जिस तरह दम पे रखते हैं। आप देखिए पाँच मिनट के बाद हमारी खिचड़ी बिल्कुल तैयार है। बस इसी स्टेज पे हमको गैस को बंद कर देना है और इसको मैं हरा धनिया इसमें खूब ढेर सारा कटा हुआ भी डाल दूंगी।
तो हरा धनिया मैंने डाल दिया है और इसको थोड़ा सा चला देती हूँ और गैस को बंद कर देती हूँ। उसके बाद मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। देखें कितनी अच्छी सी गीली सी हमारी एकदम परफेक्ट खिचड़ी बन के तैयार है। अब इसको मैं प्लेटिंग करके दिखाती हूँ आपको। देखें इसका फाइनल लुक कितना अच्छा दिख रहा है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली और दोस्तों में शेयर करें। video achi lage to acha sa feedback de. फिर मिलते हैं बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।